आपको मैं फिर एक बार बता देना चाहता हूं, जैसे मैंने बताया pathos ग्रीक भाषा का रूट वर्ड है, ग्रीक भाषा का pathos, इसका मतलब होता है फीलिंग ऑफ सैडनेस या सॉरो, यानी एक दुख का एहसास, दुख का फीलिंग। इससे वर्ड बनता है, पहला वर्ड बना सिंपैथी। सिंपैथी का मतलब हमदर्दी या सहानुभूति, जिसका सिनोनिम हुआ पीटी या कंडोलेंस। फिर दूसरा वर्ड बना इम्पैथी। इम्पैथी का भी मतलब हमदर्दी या सहानुभूति, इसका सिनोनिम होगा सेंसिटिविटी टुवर्ड्स, यानी किसी व्यक्ति के प्रति सहानुभूति होना। उसके बाद से है फिर एपैथी। एपैथी का हिंदी होता है उदासीनता, और इसका मतलब कि इसका सिनोनिम इनडिफरेंस और लैक ऑफ इंटरेस्ट होगा। उसके बाद आता है एंटीपैथी। एंटीपैथी का मतलब घृणा या दुश्मनी का भाव, यानी इसका सिनोनिम होगा एनिमोसिटी या एनिमिटी। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई आपको दिक्कत होगी। अगर किसी तरह की कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।